नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel पर स्वागत है। अजमेर से मैं शैलेंद्र सिंह रावत। जैसा कि दोस्तों आपको आज मैं rajasthan जीके के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आ गया हूँ। BSTC की तैयारी करने वाले सभी छात्रों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। साथ ही राजस्थान पटवारी भर्ती परीक्षा और पुलिस भर्ती परीक्षा की तैयारी करने वाले सभी छात्र एक बार इस वीडियो का अध्ययन अवश्य करें। जैसा कि दोस्तों दे रखा है कि लटकन आभूषण किस अंग का है, तो दोस्तों ऑप्शन दे रखा है सिर का, बी ऑप्शन दे रखा आपको पैर का, सी ऑप्शन दे रखा नाक का, डी ऑप्शन दे रखा इनमें से कोई नहीं। तो हमें यहाँ पर ऑप्शन राइट करना पड़ेगा नाक का, यानी लटकन जो आभूषण है वे नाक में पहना जाता है। कहाँ पहना जाता है? नाक में। बहुत अच्छी बात है, सही जवाब दिया है। दूसरी शताब्दी में गोसुंडी शिलालेख ब्राह्मी लिपि का है और ये कौन से स्थान पर है? ऑप्शन दे रखा हनुमानगढ़, <coughs> बीकानेर, सी ऑप्शन दे रखा चित्तौड़गढ़, डी ऑप्शन दे रखा सीकर। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि दूसरी शताब्दी में गोसुंडी जो शिलालेख है वो ब्राह्मी लिपि का है और ये जो स्थान है वो चित्तौड़गढ़ के अंदर स्थित है। तो हमें यहाँ पर भी सी ऑप्शन को राइट करना पड़ेगा। विजय के लेखक कौन है? पृथ्वीराज विजय के लेखक कौन है? पृथ्वीराज विजय के लेखक कौन है? बिल्कुल पृथ्वीराज विजय के लेखक कौन है? <laughs> ऑप्शन की अगर अपन बात करते हैं तो पहला ऑप्शन दे रखा है राजशेखर, बी ऑप्शन दे रखा है चंद्रबरदाई, सी ऑप्शन की अगर अपन बात करते हैं तो सी ऑप्शन दे रखा है जयानक, डी ऑप्शन की बात करते हैं इनमें से कोई नहीं। तो आपको बिल्कुल कमेंट करके बताना होगा कि इस प्रश्न का क्या जवाब होगा। इसी प्रकार अगला प्रश्न दे रखा थेवा कला प्रसिद्ध है। जी प्रश्न दे रखा है थेवा कला प्रसिद्ध है, थेवा कला प्रसिद्ध है। अब भाई थेवा कला कहाँ की प्रसिद्ध है? ऑप्शन की अगर अपन बात करते हैं तो ऑप्शन दे रखा है अजमेर, बी ऑप्शन की बात करते हैं तो हमें दे रखा है प्रतापगढ़, सी ऑप्शन की बात करते हैं तो हमें दे रखा है जयपुर, डी ऑप्शन की बात करते हैं तो हमें दे रखा है पुष्कर। बिल्कुल यहाँ पर आपको प्रश्न नजर आ रहा है। हम बात करते हैं अगले तीसरे प्रश्न की, तो वो दे रखा है पृथ्वीराज विजय के लेखक कौन है? पृथ्वीराज विजय के लेखक कौन है? ये अपने पास में तीसरा प्रश्न है। और यहाँ अगर अपन बात करते हैं तो चौथा प्रश्न है, पृथ्वीराज विजय के लेखक कौन है? <laughs> भाई पृथ्वीराज विजय के जो लेखक है वो जयानक है। कौन है? जयानक। इसी प्रकार थेवा कला कहाँ की प्रसिद्ध है? थेवा कला तो प्रतापगढ़ की प्रसिद्ध है। कहाँ की प्रसिद्ध है? प्रतापगढ़ की। थेवा कला कहाँ की प्रसिद्ध है? अगर ये प्रश्न आता है तो हमें प्रतापगढ़ को राइट करना पड़ेगा।
अलगोजा है। अब अलगोजा क्या है? ऑप्शन दे रखा है एक वाद्य यंत्र, ए ऑप्शन दे रखा है एक वाद्य यंत्र है, एक हारमोनियम है, एक तबला है, डी ऑप्शन दे रखा है इनमें से कोई नहीं। अलगोजा क्या है? प्रश्न दे रखा है एक वाद्य यंत्र है और उसके बाद दे रखा है एक हारमोनियम है, एक तबला है और इनमें से कोई नहीं। हम बात करते हैं छठे प्रश्न की। छठा प्रश्न दे रखा है बंगोली सराय पंचलंगी खनन क्षेत्र किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? जी बंगोली सलाई, बंगोली सलाई पंचलंगी खनन, पंचलंगी खनन किस क्षेत्र, किस खनन के लिए प्रसिद्ध है? किस खनन के लिए प्रसिद्ध है? हाँ भाई, ऑप्शन की अगर अपन बात करते हैं तो ऑप्शन दे रखा है पीतल, पहला ऑप्शन दे रखा है पीतल, बी ऑप्शन दे रखा है तांबा, सी ऑप्शन दे रखा है जस्ता, डी ऑप्शन दे रखा है इनमें से कोई नहीं। चलो अपन पांचवें प्रश्न की बात कर लेते हैं। पांचवें प्रश्न की अगर अपन बात करते हैं तो पांचवें प्रश्न दे रखा है अलगोजा क्या है? भाई अलगोजा एक वाद्य यंत्र है। अलगोजा क्या अपने पास में? अलगोजा एक वाद्य यंत्र है। अब अगला प्रश्न दे रखा है बंगोली सलाई पंचलंगी खनन क्षेत्र कौन से खनन के लिए प्रसिद्ध है? तो हमें राइट करना पड़ेगा, यहाँ दे रखा पीतल तांबा जस्ता नहीं, लोहा अयस्क किसके लिए प्रसिद्ध है? ये लोहे अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। हमें यहाँ लोहे अयस्क को राइट करना पड़ेगा, यानी इसके अकॉर्डिंग अगर अपन जाते हैं तो हमें यहाँ पर डी ऑप्शन को राइट करना पड़ेगा, लोहे अयस्क। ठीक है भाई, सातवां प्रश्न दे रखा है 1936 में बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना, बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना किसने की? 1936 में बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना किसने की? बंबई, बीकानेर, कलकत्ता। ऑप्शन दे रखा है बंबई, बी ऑप्शन दे रखा है बीकानेर, जी कलकत्ता, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। देखिए थोड़ा प्रश्न में मैं चेंज कर रहा हूँ। सातवां प्रश्न है कि 1936 में बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना कहाँ की गई? 1936 बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना कहाँ की, ये है ऑप्शन है ना, कहाँ की, ये प्रश्न है। थोड़ा लिखने में मिस्टेक हो गया था। बंबई, बीकानेर, कलकत्ता और इनमें से कोई नहीं आपको ऑप्शन दे रखा है। अगला आठवां प्रश्न दे रखा है, जाम्भोजी के 29 नियम के पालनकर्ता कहलाते थे। आठवां प्रश्न है, जाम्भोजी के 29 नियम के पालनकर्ता कहलाते थे, पालनकर्ता कहलाते हैं। बिल्कुल बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है भाई, ये कई बार आया हुआ है कि जाम्भोजी के जो 29 नियम हैं उनके पालनकर्ता जो थे वो कहलाए थे। क्या कहलाए थे? ऑप्शन है बिश्नोई। <laughs> पहला ऑप्शन दे रखा आपके सामने बिश्नोई कहलाए थे। बी ऑप्शन की अगर अपन बात करते हैं तो बी ऑप्शन दे रखा है जाब सांभर कहलाए थे। क्या जाम सांभर कहलाए क्या? बिल्कुल। हम सी ऑप्शन की बात कर लेते हैं तो सी ऑप्शन हमें दे रखा है जे जय श्री कहलाए क्या, और डी ऑप्शन की अगर अपन बात करते हैं तो हमें दे रखा है इनमें से कोई नहीं। भाई अगर यहाँ हम सातवें प्रश्न की बात करते हैं, सातवां प्रश्न दे रखा 1936 में बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना की गई। बहुत अच्छी बात है कि 1936 में बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना की गई थी। अब एक प्रश्न आपके सामने मिल सकता है कि भाई 1936 में बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना की गई थी तो कहाँ की गई थी? हमें यहाँ पर कलकत्ता में राइट करना पड़ेगा कि कलकत्ता के अंदर 1936 में बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना की गई थी। अब अगले प्रश्न की बात करते हैं, जाम्भोजी के 29 नियम के पालनकर्ता क्या कहलाए थे? जाम्भोजी के जो 29 नियम के पालनकर्ता थे वे विष्णु ही कहलाए थे। क्या कहलाए थे? हमें विष्णु ही को राइट करना पड़ेगा। प्रथम राजपूत वंश <coughs> जिसने मुगल सम्राट अकबर से विवाह स्थापित किया था। नवा प्रश्न दे रखा है, प्रथम राजपूत वंश जिसने मुगल सम्राट पर प्रथम राजपूत वंश जिसने मुगल सम्राट अकबर से अकबर से विवाह अकबर से विवाह संबंध स्थापित किया था, स्थापित किया। बिल्कुल, प्रथम राजपूत वंश जिसने मुगल सम्राट अकबर से विवाह संबंध स्थापित किया था। ऑप्शन दे रखा है राठौड़, बी ऑप्शन दे रखा है कछुआ वंश, सी ऑप्शन की बात करते हैं तो आपको दे रखा है प्रतिहार वंश, डी ऑप्शन की बात करते हैं तो हमें दे रखा है गुर्जर वंश। भाई देखो आपको पता होगा कि जोधा जोधा ने अकबर से शादी की थी, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज बता देता हूं कि जोधा राजपूत थी, तो प्रथम राजपूत वंश जिसने, प्रथम राजपूत वंश ऐसा कौन था जिसने मुगल सम्राट अकबर से विवाह संबंध स्थापित किया था? राठौड़, कछवाहा, प्रतिहार, गुर्जर। आपको कमेंट करके बता देना होगा। हम बात कर लेते हैं दसवें प्रश्न की। दसवां प्रश्न दे रखा है आपको कि तालाबों निकाली गई नालियां कहलाती है। तालाबों से निकाली गई नालियां कहलाती है। तालाबों से निकाली गई नालियां कहलाती है। निकाली गई नालियां कहलाती है। तालाबों से निकाली गई नालियां कहलाती है। क्या कहलाती है? देखिए हम बात कर लेते हैं बेरी, मोरी, बिल्कुल ऑप्शन दे रखा बेरी, बी ऑप्शन दे रखा है मोरी, सी ऑप्शन दे रखा हीर और डी ऑप्शन दे रखा इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल हम बात करेंगे यहाँ पर प्रश्न संख्या नौ की और फिर प्रश्न संख्या दस की। देखिए नवा प्रश्न है कि प्रथम राजपूत वंश जिसने मुगल सम्राट अकबर से विवाह स्थापित किया था, तो हमें कछुआ वंश को राइट करना पड़ेगा। उसके बाद दसवें प्रश्न की बात करते हैं तालाबों से। आपको पता होगा कि जैसे अपन बात करते हैं ये जैसे कोई तालाब भरा हुआ है, ठीक है भाई, इसको देखिए तालाब भरा हुआ अपने। अब इस तालाब में से थोड़ी सी आप पानी निकालते हो सिंचाई के लिए या पानी पीने के लिए कुछ भी, तो जब ये पानी जाता ना तो ये मोरी कहलाती है। क्या कहलाती है? मोरी। जैसे आपने सुना होगा यार मोरी खोल दी, मोरी खोल दी, इसका मतलब है कि तालाबों से पानी निकालकर अन्यत्र दूसरे स्थान की ओर भेजा जा रहा है या सिंचाई के रूप में काम में लिया जाता है, तो फिर उसको मोरी कहते हैं। तो यहाँ पर हमें बी ऑप्शन को राइट करना पड़ेगा, मोरी को। ठीक है, आगे सभी को समझ में, जल्दी से कॉपी आप करते चलेगा साथ के साथ।